गाई की निबंद गाई एद पालतु पसु है गाई मनुस्या के लिए बहुत उप्यूगी पसु है गाई को भारत में गव माता किन संग्या दी गई है सभी जानवरों में गाई सबसे मासुम और दयालों जानवर है गाई भारत का पमित्र पसु है और इसकी पूजा की जाती है गाई एक साकाहारी जानवर है गाई हरी हरी घास पतियां और भूसा खाती है गाई एक चौपाया जानवर है गाई की एक नाव एक मूँ दो आखे और दो कान्थ होती है गाई की चार पैर दो सींग और एक लंबी पूच होती है गाई लाल सफेद समकते वाली काले सफेद लाल भूरी काली आधी कई रंगों में पाई जाती है गाई हमें दूध देती है दूध में पौश्टिक भारी मात्र में पाई जाती है गाई की दूध पी कर हम स्वस्थ और मजबूत रहते है गाई दूध की प्राथमिक स्रोथ है दूध से कई और उत्पात जैसे मखन, मिठाई, दही, पनीर, घी, खोवा, आधी बनाये जाते है दूध हमारे रोग प्रतिरोधक छमता को भी मजबूत करता है मा का दूध नहीं होने से गाई का दूध सिसु के लिए बहुत ही उप्योगी एवं लाबकारी होती है गाई हमें गोबर देती है जो सुधता एवं बहुत ही उप्योगी होती है गाई की गोबर से मिट्टी वाली घरों की लिपाई की जाती है गाई की गोबर से पूजा इस्थलो को भी लिपाई की जाती है एवं पूजा उप्योग में लाई जाती है गाई की गोबर से कंडे गोबर के और बायो गैस बनाये जाते हैं जो इंधन के लिए उप्योगी होती है गाये हमें बच्छडा वा बैल देती है जो खेती उप्योग में लाई जाती है भारत में गायों के अनेकों नसले है लाल सिंधी सहीवाल गीर देवनी धार पारकर आधी दुधारु गायों की प्रमुक नसले है इस प्रकार गाय हमारे लिए बहुत ही उप्योगी एवं लाबकारी होती है हम सभी को गायों की पालन रक्षा और सेवा करना चाहिए दो जो अबड़ कि प्रकार पार करते है